ये जो आंसू घरेलू आंसू बाहर हैं, घर फोड़नवा हम लोग कहते हैं।
कौन? पशुपति पारस को अभी टिकट नहीं मिला, उसमें आप क्या कहिए? तो अब आप पशुपति पारस जी को भी यही प्रपोजल दीजिएगा।
लेकिन अब चिराग जी कौन सा सीट मांगेंगे, कौन सीट बीजेपी देगी, ये करने।
चिराग जी का तो आप स्वागत कर रहे थे, तो पशुपति पारस चाचा का काहे नहीं करिएगा?
नहीं नहीं, साधु पासवान किसी से डरने वाला है।
बोलने में काहे डर रहे हैं आप?
साधु पासवान खूंटा गाड़ के रहता है, कहीं भी रहता है।
कि हाजीपुर सीट मिल गया, उनके लिए खुश हैं आप?
चिराग जी को वो दिन भूलना नहीं चाहिए जिस दिन स्वर्गीय रामविलास पासवान जी जिंदा होते, आज इस तौर पर उन्हें आत्मा को दुखी होता।
अच्छा ये बताइए, मनीष कश्यप को सब लोग जानते हैं। मनीष कश्यप जी का कहना है अभी रिसेंट इंटरव्यू में कि चुनाव लड़ने का उनका मन बन गया है, और वो ये नहीं कह रहे हैं कि भाजपा दे रही है, उन्होंने कहा है कि चुनाव जो लड़वा ले लेकिन हमको लड़ना है। तो अब सूत्रों की माने तो राजद ही दिख रही है, भाजपा तो लग रहा है कि टिकट नहीं देगी, तो राजद दे रही है क्या मनीष कश्यप को टिकट? चुनाव में खड़ा करेगी क्या?
ये कौन मनीष कश्यप है? मैं, मुझे जानकारी नहीं कि मैं, नहीं जी बिल्कुल मैं नहीं जानता हूँ।
मनीष कश्यप को नहीं जानते हैं आप? मनीष कश्यप वही है जो जेल जाने के समय कहा था कि जब बाहर आऊंगा तो आपकी सरकार को यूं हटाऊंगा।
अरे वही मनीष कश्यप ना जो बीजेपी का एजेंट था,
हाँ।
वही मनीष कश्यप ना जो बीजेपी का एडवर्टाइज करते थे। आज क्या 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 हुआ मनीष कश्यप को? आज भटक रहे हैं कभी इधर कभी उधर कि हमें हमें कोई भी टिकट दे दे।
तो आप लोग टिकट नहीं दीजिएगा?
ये भाई हमारा नेता फैसला करेंगे ना, मैं तो मैं तो कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं नहीं। हम मनीष कश्यप जी जाके बीजेपी में जो एडवर्टाइजमेंट बने हुए थे तो वहां से उनका मोह भंग उठ गया। यही आदमी ना मनीष कश्यप जी tejaswi जी के बारे में क्या बोल रहे थे, क्या बोल रहे थे?
याद नहीं आपको?
नहीं नहीं मुझे खूब याद है, लेकिन वो क्या बोल रहे थे?
शब्द बताइए।
हाँ नहीं नहीं वो क्या बता बोल रहे थे, उन्हें तो याद आनी चाहिए ना।
चारा चोर का बेटा नहीं हूं जो डरूंगा, यही शब्द
वो क्या बोल रहे थे मैं नहीं बोलूंगा। मैंने मैं मैं तो कह दिया कि मनीष कश्यप जी जाए ना बीजेपी में, बीजेपी में जाए ना भाई, बने उसका डी थी कंपनी, बी डी कंपनी होता है कि डी कौन होता है।
का है? तो आ, आप मतलब आप बच रहे हैं, सवाल से बच रहे हैं साधु जी। ये ये बताइए कि मतलब मनीष कश्यप जी कहाँ जाएं फिर?
फिर ये हमारी चिंता नहीं है, ये उनकी विषय है।
समाज सेवा करते हैं ना आप, तो अब, अब हेल्प नहीं कर सकते हैं?
नहीं नहीं मैं मैं ये ये विषय उनका है कि वो कहाँ जाएंगे, हम मुझे कहाँ रहना है मैं तो तय कर लिया कि मुझे आरजेडी में आरजेडी में हूँ, आरजेडी में रहूंगा और इनकी विचारधारा और इनकी सिद्धांत पर मैं, मैं चलूंगा।
हाँ।
लेकिन अब मनीष कश्यप जी तो अपना फैसला करें ना भाई।
हम्म, चुनाव में आप थोड़ा सा परेशान हो गए हैं, वो थोड़ा।
अब अब इसके बारे में हमें कोई टिप्पणी नहीं करनी कि कौन परेशान है। ये चुनावी मौसम है, ये बहुत सारे लोग आएंगे, बहुत सारे लोग जाएंगे।
हम्म, जाएंगे। तो आप सुन रहे थे साधु पासवान को, ये एक सवाल से बचते नजर आ रहे हैं। जब हमने पूछा कि पशुपति पारस को लेकर, तो इन्होंने सवाल से बचे हैं। और फिर हमने पूछा मनीष कश्यप को लेकर, तो उन्होंने कहा कि ये तो नेता लोग देखेंगे, नेता लोग बात करेंगे। साधु पासवान जी इस बार बचे हैं सवालों से। कहाँ है ऐसा कि डर गए हैं क्या आप?
नहीं नहीं, साधु पासवान किसी से डरने वाला है?
बोलने में कहाँ डर रहे हैं आप?
साधु पासवान खूंटा गाड़ के रहता है, कहीं भी रहता है जी।
हाँ, तो अभी आप डर काहे रहे हैं मनीष कश्यप पे बोलने पर?
को अरे मैं कह रहा हूं ना कि इसका फैसला हमारे नेता करेंगे कि किसको वो लेंगे किसको नहीं लेंगे।
लेकिन आप टिप्पणी तो कर सकते हैं ना।
हमारी कोई टिप्पणी किसी पर नहीं रहेगा।
हाँ।
हाँ,
नमस्कार आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और टिकट को लेकर काफी विवाद हो रहा है। और बता दें कि एनडीए में जो हाजीपुर मालेदार सीट है वहां पे चिराग जी को कहा जा रहा है कि चिराग जी को मिल गया है, ना कि पशुपति पारस को। तो चाचा जी तो यहाँ पे ठेंगा मिल गया भाजपा के द्वारा या एनडीए के द्वारा आप कह सकते हैं। हमारे साथ आज बातचीत करने के लिए हैं साधु पासवान जो राजद के हैं, और आशा पासवान जो आपकी पत्नी है वो भी हाजीपुर की दावेदारी है। क्या कहिएगा पशुपति पारस जी के साथ हुआ, और आपका तो खुद का परिवार ही है, बताइए क्या कहिएगा?
ये भारतीय जनता पार्टी है और भारतीय जनता पार्टी का नाम घर फोड़नवा हम लोग कहते हैं। इन्होंने चाचा को भी लूटा, भतीजा को भी लूटा। ये गिरोह है भारतीय जनता पार्टी का। देखिए, जहां तक हाजीपुर की सीट की सवाल है, शुरू से ही हमारी दावेदारी है हमारी पत्नी का, आशा पासवान जी का, कि मैं हाजीपुर से लड़ूंगा। लेकिन
पशुपति पारस को अभी टिकट नहीं मिला, उसमें आप क्या कहिएगा? इस बार भतीजा वो बाजी मार लिए हैं और पशुपति पारस को कुछ नहीं मिला है, एक टिकट मिला है।
देखिए ये देखिए ये परिवार का मामला है।
अभी तो परिवार के हैं साधु।
हम मैं हूं, मैं परिवार का, उस परिवार का मैं अंग हूं, लेकिन हमारी विचारधारा बिल्कुल अलग है, उनकी विचारधारा और नियत नीति सिद्धांत बिल्कुल अलग है।
एक बात बताइए, जब chirag paswan का बात हो रहा था, चिराग जी का कहना था कि चुनाव तो हम लड़ेंगे हाजीपुर सीट से ही, अगर एनडीए नहीं देती है तो हम कैसे भी लड़ेंगे, ठीक है, लेकिन एनडीए ने बोल दिया है कि चिराग को हम सीट दे रहे हैं। तो अब पशुपति पारस हो सकता है आप लोग welcome कर दे। पहले आप कह रहे थे कि चिराग के लिए दरवाजा खुला है, वो बिल्कुल आए, आपने खुद कहा था हमारे साथ इंटरव्यू में, तो अब आप पशुपति पारस जी को भी यही प्रपोजल दीजिएगा?
देखिए, अभी एनडीए में खेला होना बाकी है। अभी अधिकारी सूत्र या बीजेपी के प्रवक्ता या बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के द्वारा ये नहीं कहा गया है कि चिराग जी को कौन कौन सीट
प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुआ अभी।
जी कौन कौन सीट मिलेगा। अभी ये सूत्र के अनुसार खबर आ रही है कि पांच सीट उनको दिया जाएगा, लेकिन अब चिराग जी कौन सा सीट मांगेंगे, कौन सीट बीजेपी देगी, अभी तो गर्भ में वो मामला है। अभी बहुत चीज होना बाकी, अभी खेला अभी रुका नहीं है एनडीए में, एनडीए में खेला होना है।
ये बताइए कि अभी पशुपति पारस जी का बताइए, सूत्रों के अनुसार मान लीजिए कि उनको एक ही मिला है सीट और हाजीपुर नहीं मिला है, तो उसमें राजद स्वागत करेगी?
देखिए, आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी हमारे अभिभावक हैं, भले उनका रास्ता अलग है, उनकी विचारधाराएं अलग है, लेकिन वो यदि महागठबंधन में आना चाहते हैं तो इसका फैसला हमारे शीर्ष नेतृत्व करेंगे। ये भारतीय जनता पार्टी पहले स्पष्ट करे कि स्वर्गीय रामविलास पासवान और बाबा साहब अंबेडकर का मूर्ति किसने तोड़ा, वो बिहार ही नहीं बल्कि देश की जनता को बतावे, बतावे वो कि मूर्ति किसने तोड़ा। और बिहार की जनता, खासकर बिहार की बहुजन, जानना चाह रही है chirag paswan से भी और जानना चाह रही है भारतीय जनता पार्टी से भी। चिराग जी जिस तरह आरोप लगाते थे कि हमारे पिता का मूर्ति का अपमान किया गया, मैं उस बीजेपी का नेता का नाम बताऊंगा तो इसका मतलब होता है अभी तक chirag paswan का कोई स्पष्टीकरण नहीं आया, न बीजेपी ने श्वेत पत्र जारी किया कि मूर्ति किसने तोड़ा बाबा साहब अंबेडकर का। मैं, मैं, मुझे जानकारी है ये जो आंसू घरेलू आंसू बाहर हैं,
कौन बाहर है? हाँ।
अपने पिता का और बाबा साहब अंबेडकर का मूर्ति यदि कोई तोड़ा है तो chirag paswan तोड़े हैं। मैं हंड्रेड टेन परसेंट मेरा दावा है।
तो चिराग जी के लिए खुश हैं? सुनने में आ रहा है कि हाजीपुर सीट मिल गया, उनके लिए खुश हैं आप? बेटा समान है आपके तो चिराग जी।
कौन? नहीं, वो ठीक है, मैं तो कह दिया कि राजनीतिक रिश्ताएं अलग है, पारिवारिक संबंध हमारा अलग है। उस दिन नहीं भूलना चाहिए, है ना, स्वाभिमान को बचा कर उन्हें रखना चाहिए था, लेकिन या लेकिन राजनीतिक में जमीर लोगों का मर गया है, जमीर बेच दिए हैं लोग। मैं तो यही कहूँगा कि chirag paswan, स्वर्गीय रामविलास पासवान जी जिंदा होते आज, आज निश्चित तौर पर उन्हें आत्मा को दुखी होता।
बहुत बड़ी बात कहते हुए नजर आए sadhupaswan। इनका कहना है कि उनको भूलना नहीं चाहिए वो दिन, और जब सम्मान की बात आती है, लेकिन राजनीति में कोई सम्मान का बात होता नहीं है, कुर्सी की बात होती है। आप भी अपना ओपिनियन दे सकते हैं। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।